तो गाइस फाइनली हम आ गए हैं अपने ऑप्टिकल फाइबर के पार्ट टू में, जिसमें हम बात करेंगे ग्रेडेड इंडेक्स को डिटेल्ड में, और इसमें काफ़ी ज़्यादा डेरिवेशंस भी हम लोग करेंगे और ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। ये जो ग्रेडेड तो गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले अगर हम बात करें कि हमारा जो ग्रेडेड इंडेक्स क्या था, तो हमने बताया था कि ग्रेडेड इंडेक्स में क्या होता है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नॉन यूनिफॉर्म होता है। तो इसमें दो पार्ट होता है, ठीक है। एक पार्ट जो होता है वो क्या होता है, वन मोड या फिर सिंगल मोड फाइबर, ठीक है। और दू-, दूसरा पार्ट होता है वो क्या होता है, मैनी मोड या फिर मल्टी मोड फाइबर, ठीक है। तो हम लोग को यहाँ पे वन मोड को समझना है और मल्टी मोड को समझना है, बस थोड़ा सा समझना है, ठीक है। तो देखिए वन मोड क्या है कि वैसा ऑप्टिकल फाइबर जिसका नैरो कोर्स होगा, जिसका जो कोर है मतलब कि जिसका जो किनारा है उसका नैरो होगा, मतलब बहुत ही पतला होगा, ठीक है। Only one wave mode to pass, इसमें केवल एक ही वेव मोड जाएगा, ठीक है, एक से ज़्यादा वेव मोड नहीं जा सकता। क्यों? क्योंकि ये बहुत ही पतला है, ठीक है। कितना पतला है? तो इसका डायमीटर अबाउट टेन मिलीमीटर के बराबर होता है, मतलब कि टेन मिलीमीटर के लगभग होता है, तो बहुत ही पतला होगा ये। फिर उसके बाद इसका वेव या फिर सिग्नल जो ट्रेवल करेगा बहुत लॉन्ग डिस्टेंस तक ट्रेवल करेगा। क्यों? क्योंकि इसमें एक ही वेव ट्रेवल करता है और दूसरी बात कि ये पतला है तो इसमें जल्दी जल्दी रिफ्रैक्शन होगा, तो इसी कारण से इसका जो वेव है ना वो लॉन्ग डिस्टेंस तक ट्रेवल कर सकता है। ये आपका क्या था? ये आपका सिंगल मोड फाइबर था। अब बात करते हैं मल्टी मोड फाइबर की। तो मल्टी मोड फाइबर में क्या है कि optical fibre with thicker core, जिसका जो कोर होगा वो क्या होगा, थिक होगा, ठीक है, थोड़ा सा मोटा होगा। उसके बाद इसका जो डायमीटर होगा पचास मिलीमीटर के बराबर होगा, मतलब कि इसके कंपेयर में ये थोड़ा सा मोटा है, ठीक है। उसके बाद इसमें जो वेव है वो डिफरेंट रहता है, ठीक है, जैसे डिफरेंट या फिर उसको बोल सकते हैं कि मल्टी, इसी कारण से इसका मल्टी नाम पड़ा। तो multi wave mode to pass, मतलब इसमें बहुत सारा वेव मोड पास हो सकता है एक साथ, ठीक है। और इसके बाद इसमें जो वेव सिग्नल जो होता है, वेव या फिर सिग्नल, वो क्या होता है कि ज़्यादा दूर तक ट्रेवल नहीं कर सकता है। क्यों? क्योंकि इसका इसका जो क्या बोलते हैं कोर्स जो होता है बहुत ज़्यादा थिक होता है इसी का, और इसमें बहुत ज़्यादा वेव पास होता है, मल्टी वेव्स जाते हैं, इसी कारण से ये जो है ना लॉन्ग डिस्टेंस तक नहीं चल पाता है। तो बेसिकली आपको इन दोनों का डिफरेंस बहुत अच्छे से याद रखना है। कुछ नहीं है, जो आपका सिंगल है या फिर सेल्फ है वो बहुत ही पतला होता है, उसमें एक ही मोड जाएगा, इसी कारण से बहुत दूर तक जा सकता है। और जो आपका मल्टी मोड है इसमें क्या होगा, मोटा होता है और इसमें जो वेव जाएगा वो मल्टी मतलब बहुत सारा वेव जाएगा और ये काफ़ी दूर तक नहीं जा सकता है, ठीक है। तो ये बेसिकली ये डिफरेंस था। तो गाइज अब हम बात करेंगे एक्सेप्टेंस एंगल और उसके बाद हम बात करेंगे न्यूमेरिकल अपर्चर के बारे में, जो आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है न्यूमेरिकल अपर्चर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सेप्टेंस एंगल को।
तो देखिए ये जो आपका एक्सेप्टेंस एंगल है वो है क्या एक्चुअली में, ठीक है। तो देखिए एक्सेप्टेंस एंगल को पहले पढ़ते हैं। The maximum angle within the light will be accepted by the wave guide called acceptance angle. वैसा मैक्सिमम एंगल जिसको लाइट एक्सेप्ट कर सकता है। देखिए ये एकदम मैक्सिमम एंगल है, पहले लाइट यहाँ से आता था फिर यहाँ से आता है, ये एकदम उसका मैक्सिमम एंगल होगा, ठीक है। ऐसा मैक्सिमम एंगल लाइट का जिसको ये वेव गाइड, वेव गाइड का मतलब कि वो जो कोर है वो उसको एक्सेप्ट कर सके। जैसे कि लास्टली उसका क्या एंगल बन सकता है, ये कॉर्नर पे बन सकता है, ठीक है, और वो उसका एक्सेप्ट करेगा तो यहाँ पे उसका जो मिड पॉइंट होगा उस पर वो क्या करेगा, उस वर्टेक्स पे वो क्या करेगा, मीट करेगा। यहाँ पे जैसे देखिए यहाँ पे half of the mid point ये क्या हो रहा है, मीट कर रहा है ना, तो वही होता है एक्सेप्टेंस एंगल है, ठीक है। तो ये कोर होता है और ये आपका जो बन रहा है यहाँ पे देखिए एक, एक तरह का ये कोन बन रहा है ना, तो इस कोन को हम लोग कौन सा कोन बोलते हैं, एक्सेप्टेंस कोन बोलते हैं। तो बेसिकली एक्सेप्टेंस एंगल में यही है कि मैक्सिमम एंगल लाइट का कितना होता है जिसको आपका जो कोर है वो एक्सेप्ट कर सकता है, ठीक है। उसके बाद जो आपका मेन टॉपिक है जिसमें आपको डेरिवेशन करना है वो आपका न्यूमेरिकल अपर्चर। तो न्यूमेरिकल अपर्चर को समझिए थोड़ा सा। देखिए न्यूमेरिकल अपर्चर पहली बात होता क्या है, तो न्यूमेरिकल अपर्चर का मतलब कि जो यहाँ पे इनकमिंग रे जा रहा है ना, तो वो इनकमिंग रे कितना एंगल से जा रहा है वो फाइंड करना, वही होता है आपका न्यूमेरिकल अपर्चर कि भाई ये जो इनकमिंग रे है वो कितना एंगल से जाएगा उसको पता करना, ठीक है। तो न्यूमेरिकल अपर्चर को समझने से पहले थोड़ा सा इसका डायग्राम को आपको समझना है। देखिए डायग्राम में क्या है, ये जो अंदर वाला पार्ट है ना, ये पार्ट है कोर और ये वाला पार्ट है क्लैडिंग, ठीक है। तो ये कोर का है एन वन और क्लैडिंग का है एन टू। और हम लोग सबको पता है, हमने कल ही के वीडियो में बताया था कि जो कोर होता है उसका जो डायमीटर होता है बहुत छोटा होता है, इसी कारण उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होता है और क्लैडिंग का डायमीटर बड़ा होने की वजह से उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि इंसिडेंट रे जैसे ही जाता है तो यहाँ पे एक रेफ्रैक्शन होता है, लाइट थोड़ा सा बेंड करता है। रेफ्रैक्शन होने के बाद ये यहाँ पे भी रिफ्रैक्शन होता है और यहाँ पे कैसा रिफ्रैक्शन होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन मैंने कल के वीडियो में बताया था कि जब वो क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा होता है तो वो क्या करता है, टोटली रिफ्लेक्ट कर जाता है। फिर यहाँ पे भी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, फिर यहाँ पे भी, और लास्टली ये लाइट क्या होता है, बाहर निकलता है। तो यहाँ पे जो इनकमिंग लाइट कितने एंगल से जा रहा है ना, ये फाइंड करना किसका काम है, न्यूमेरिकल अपर्चर का काम है। तो इसको कैसे फाइंड करते हैं, इसका डेरिवेशन हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो गाइस हमने कल बताया था कंडीशन ऑफ टीआईआर, मैंने टीआईआर के समय आपको बताया था कि जो साइन थीटा आएगा वो क्या आएगा, N two by N one आएगा, ठीक है। जब आपका टीआईआर होता है तो आपका जो साइन थीटा होता है ना वो क्या होता है, N two by N one, मतलब कि ratio of second medium by first medium. ये आपका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के समय में होता है जो साइन थीटा उससे बड़ा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली हमने कल टीआईआर में निकाला था कि sine theta is equal to क्या होता है, साइन नाइन्टी माइनस आर, तभी तो वो क्रिटिकल एंगल होगा ना। तो sine ninety minus R is equal to क्या होता है, कॉस आर होता है। अब कॉस आर यहाँ पे है तो अगर हम साइन आर को लिखेंगे तो क्या होगा, one minus cos square R, ठीक है। अब यहाँ पे कॉस आर का जगह पे हम वैल्यू पुट कर देंगे, यहाँ पे ये जो कॉस आर है उसके जगह पे हम वैल्यू पुट कर देंगे साइन थीटा का वैल्यू। तो जब साइन थीटा का वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ पे आएगा one minus sine square theta, और जब one minus sine square theta आ गया तो हम यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा यहाँ से देख के वैल्यू पुट करेंगे। साइन थीटा का वैल्यू क्या है, N two minus N one, तो यहाँ पे जो साइन स्क्वायर थीटा आया उसके जगह पे हम पुट कर दिए N two by N one, और उसका स्क्वायर है यहाँ पे, तो यहाँ पे स्क्वायर हो गया। अब जब हम इसको सॉल्व किए तो हो गया एन वन का स्क्वायर माइनस एन टू का स्क्वायर बाई एन वन का स्क्वायर। ये हमारे पास किसका फार्मूला आ गया, ये जो फार्मूला है आपका यहाँ पे क्या है, साइन आर। तो हमारे पास जो ये फार्मूला आया किसका है, ये साइन आर का फार्मूला है, ठीक है। अब उसके बाद फ्रॉम स्नेल्स लॉ, हम लोग स्नेल्स लॉ के हिसाब से जानते हैं कि the sine of angle of incidence by sine of angle of reflection is equal to refractive index. तो sine i by sine is equal to N one होगा यहाँ पे, ठीक है। और तो, तो इस हिसाब से अगर साइन आर उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, sine i by N one. तो हमने साइन आर का वैल्यू यहाँ पे निकाला था और फिर हमने स्नेल्स लॉ के हिसाब से यहाँ पे ऐसे निकाल लिया sine i by N one. In the condition of T I R हमने क्या निकाला था, एन वन का स्क्वायर माइनस एन टू का स्क्वायर बाई एन वन का स्क्वायर, हमने टी आई आर में ये निकाला था। अब क्या है कि हम लोगों ने स्नेल्स लॉ के हिसाब से क्या निकाला है, sine i by N one. तो ये इक्वेशन और ये इक्वेशन दोनों सेम है ना, तो हम दोनों को इक्वेट कर सकते कि नहीं, तो हमने इन दोनों को इक्वेट कर दिया। अब जब इक्वेट कर दिया तो क्या होगा कि यहाँ एन वन का स्क्वायर है तो हम क्या किए कि इस पे रूट चढ़ा दिए। जब हम पूरे होल पे रूट चढ़ाए तो क्या होगा, इस पार्ट पे रूट चढ़ाओ, इस पार्ट पे जब रूट चढ़ेगा तो क्या होगा, स्क्वायर क्या हो जाएगा, कट जाएगा। और जब स्क्वायर कट जाएगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एन वन आ जाएगा खाली, ठीक है। और यहाँ से फिर साइन बाई एन वन था तो ये एन वन ये एन वन कैंसिल हो गया, बचेगा क्या, sine i is equal to root over N one का स्क्वायर माइनस एन टू का स्क्वायर। तो इस हिसाब से हमारा जो साइन आई का वैल्यू आएगा क्या आएगा, रूट ओवर एन वन का स्क्वायर माइनस एन टू का स्क्वायर, ठीक है। तो यही आपका क्या है, न्यूमेरिकल अपर्चर है, जिसमें हम लोग को बताया जाता है कि ये कितना एंगल है, ठीक है, कितना एंगल से इन कर रहा है। तो देखिए यहाँ पे हम लोग को साइन ए ऑफ इंसिडेंस निकला ना हम लोग का, कि कितना एंगल से वो इन करेगा, कैसे निकलेगा, एन वन का स्क्वायर माइनस एन टू का स्क्वायर से। तो यही बेसिकली आपका न्यूमेरिकल अपर्चर है। और जो DIPLOMA 2ND SEMESTER का जो सिलेबस है इसमें आपको बस इतना ही पढ़ना है, न्यूमेरिकल अपर्चर तक ही है आपका इस सिलेबस में, ठीक है। और बात करने का अगर इंजीनियरिंग में बात करें तो ये बहुत ही बड़ा है, लेकिन फिलहाल अभी आपका सिलेबस में बस इतना ही है। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए।